नमस्कार मैं हूँ यूसुफ अली आप देख रहे हैं सेफ नियुद लायू आईए देखते हैं आज की खास ख़बर दोस्तों कि कुल इंसान रात में गर में सो रहा हो सुकुन की नीद और अच्छानक से गर की च्छत आग गिरे तो उस परिवार का क्या हाल होगा जी हाँ ऐसी ही एक गटना कल नाल्ids वपरा में गटिक हुई आलास वपरा के वैस्ट में पष्टिम में हनुमार नगर में जेक्रिष्णा पार्टमिन नमकी दिसमा गिरे जादो परिवारms उसके साथ में यह हास्ता हुआ लाद को बारा बजे जब जादो परिवार आराम की मीन सो रहा था अब अचानक बिल्डिंग का स्लेप गिरा जिसमें चार जने जख्मी हो गए हाला कि किसमत अच्छी थी इन लोगों की कि कोई बहुत बड़ी दुरगटना नहीं हुई लेकिन फिर भी इन सभी जख्मी लोगों के हाथ में पेर में काफी चोटे आई ये हसा जब हुआ तब इस सासे के आवाद काफी जोर साई जिससे आज पास के लोग जमा हो गए और उन्हें तुरंट इन लोगों को अस्पताल पहुचाया गायलों का अस्पताल पहुचाया गायलों का अस्पताल में इलाज अब भी चालूँ है अब इस बिल्डिंग के गिरने को लेकर ऐसी भी कुछ जानकरी सामने आई है कि ये बिल्डिंग अतीध़ दोकादायक बिल्डिंग की श्रीणी में है जिसे महानगर बालीका ने इस बिल्डिंग की सोसाइटि को पहले ही बिल्डिंग को गिराय जाने का नोटिस दिया हुआ है लेकिन फिल्पी बिल्डिंग वासी उसी बिल्डिंग में रह रहे हैं तो कहीं ने कहीं अब ये हाथसा होने के बाद में ये चीज और भी ज़्यादा जरूरी होगी कि इस बिल्डिंग को खाली करवाया जाए और खाली करवाया जाकर इसको जल से जल इस बिल्डिंग को डिम जो लोग जक्मी उनकी पाप दिती है तो मैडम आपकी परिवार की सदस से घायल हुए कल रात को च्छत की सीलिंग जो है वो गिर गई क्या कहना चाहेंगी क्या कारण है क्या उपकर है वेक्चली रात को यह 12 बज़े हाथसा हो गया हम लोग सब सो रहते हैं लेकिन आचानक से चत गिरने को जिसे हमें पता ही नहीं चला कि एक्चली क्या होए कि लाइट भी चली गए थी हम लोग सब बाइबन चिला रहे थे कि क्या हुआ कि दो बच्चे है मेरे बड़ा बाई बावी और मैं एक साथ हम लोग हाल में सोहे थे और दूसरा चोटा बाई और उसकी बीव पाथ साल हो गए लेकिन अभी तक कोई भी बीडर या सोसाइटी कोई कुछ नहीं कर रहा है क्या आपने इसकी कंप्लेंड की मैंने रात को चार बचे पुलिस कंप्लेंड की है साड़े चार बचे तक लगबग पुलिस आई थी उन्हेंने पंच नमा किया है मुझा सुबह बोला था कि दस बचे सोसाइटी की लोगों को लेकिया लेकिन अभी तक सोसाइटी की लोग कोई जमार की तरब से क्या कहा गया विल्डर आके खाली देख के चले गए उन्हें तो कुछ नेका क्या मांग आपकी बस मैं खाली यह चाहते हूं कि जो भी हमारा नुकसान हुआ जो भी फिसिकली मेंडिले तो कर नहीं सकते लेकिन फिसिकली और क्या बहुते है इसको फाइनशली जो भी हमारा नुकसान हुए वह हमें मिलना चीए और अभी हमको तो बीमसी वालों ने बोला है कि अभी आप लोग एंटर नहीं कर सकते घर पे किनकि घर की हालत ऐसी है कि हम लोग जा भी नहीं सकते जिसके साथ यह हाथसा हुआ है जो घायल हुए है उनकी हालत अभी कैसी है मेरे बाभी को चोट लगे सर पे पैर पे लगा है पूरे हाथ पे लगा है जुसरी बच्ची है उसको पूरे पेट पर पूरा स्लैब गिरा है और मेरे बड़ा भाई ज् अभी नहीं सकते अंधर हम लोग तो बदले हमें रूम चीए और जो भी हमारा नुक्सान हुआ है वह हमें मिलना चीए मैडम क्या हाथसा हुए आपके साथ कितने बजी की घटना है क्या कहना चाहेंगी यह जाला हमसे रात्री बारा पाच ला बरोबर सिलिंग पड़ून आमी साउगा जाना माजी दोन मूला माजे मिस्टर आमी कहा है जालो है चामादे जखमी जाला है मिस्टर आँशी आपके साथ आपके फैमिली में और कॉन रहते फैमिली में और मेरे देवर है देवरा नी है उनकी छोटी लड़की है और ननन भी एक लेकिन वह दो अंदर सोय थे देवर देवरा नी ननन बेड़ पे सोय थी इसलिए उसको नहीं लगा कुछ बेड के इधर आगे की साइड पूर सब गिरा हूं लोग के उपर ही गिरा पुरा स्लैप चारो जंद के उपर किया कहना है टौब कि अब तक बिदर तो आया है नहीं है मुझे मेरे तक नहीं आया है देखने के लिए नहीं पता है कि अधिन गया की रून देगे पुस्ता जगा रहने को तो बाकी का वो सुसाइटी वाले उनकी साथ मिटिन का रहे हैं अधिया खें कुई कंप्लेंग किया पुली साके गई देखे पंचना करके और औहुंने बोलाए थी यह सब अपना हवसिं सोसाइटी का जो ए रहता है ओफिस और सोसाइटी का यह है प्रिमिलर केस नहीं है हमारे चैनल सेफ न्यूज लाइव पे अपने व्यापार एयों सेवा से संबंदित विज्यापन है तू मोबाइल नंबर 7385952786 अथवा 7738267786 पर संपर करें